सूरत में चेन्नई सुपर किंग्स की टीम जमकर अभ्यास कर रही है। आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे इंट्रा स्क्वाड प्रैक्टिस मैच में किन खिलाड़ियों ने अच्छा प्रदर्शन किया, कौन से खिलाड़ी इस ट्रेनिंग कैंप का हिस्सा बन चुके हैं। साथ ही हम आपको बताएंगे दीपक चाहर और ऋतुराज गायकवाड़ कब चेन्नई का कैंप ज्वाइन कर सकते हैं। तो इस वीडियो को पूरा देखें। सीएसके से जुड़ी हर खबर के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आप सीएसके को आईपीएल इतिहास की सबसे बेहतरीन टीम मानते हैं तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। आईपीएल 2022 की शुरुआत 26 मार्च से हो रही है। आपको बता दें आईपीएल का शेड्यूल जारी हो चुका है। पहला ही मुकाबला चेन्नई का होगा। चेन्नई सुपर किंग्स की टीम लगातार तैयारियों में जुटी हुई है। चेन्नई की टीम ने सूरत में अपना कैंप लगाया हुआ है। इसी बीच चेन्नई सुपर किंग्स के सभी खिलाड़ियों ने एक इंट्रा स्क्वाड प्रैक्टिस मुकाबला खेला था, जिसमें महेंद्र सिंह धोनी की बेहतरीन पारी देखने को मिली। इस प्रैक्टिस मैच में महेंद्र सिंह धोनी के बल्ले से 26 गेंदों में 55 रन निकले। आपको बता दें महेंद्र सिंह धोनी ने इस दौरान कई बेहतरीन शॉट्स लगाए। महेंद्र सिंह धोनी शानदार फॉर्म में दिख रहे हैं और लगातार जमकर अभ्यास कर रहे हैं। निश्चित तौर पर धोनी आईपीएल 2022 में धमाल मचाने की तैयारी में हैं। आपको बता दें इस अभ्यास मुकाबले में महेंद्र सिंह धोनी के अलावा Ambati Rayudu, Robin Uthappa, तुषार देशपांडे, के एम आसिफ, प्रशांत सोलंकी, सिमरनजीत सिंह, भगत वर्मा, हरि निशांत और एन जगदीशन शामिल रहे। अब हम बात करते हैं दीपक चाहर और ऋतुराज गायकवाड़ के बारे में। चेन्नई सुपर किंग्स के लिए एक बुरी और एक अच्छी खबर आ रही है। दीपक चाहर आईपीएल 2022 से बाहर हो सकते हैं और ऐसे में चेन्नई को दीपक चाहर का विकल्प तलाशना होगा। दूसरी तरफ ऋतुराज गायकवाड़ तेजी से रिकवर कर रहे हैं और उम्मीद जताई जा रही है कि आईपीएल 2022 शुरू होने से पहले ही वो चेन्नई की टीम को ज्वाइन कर लेंगे। एक और बड़ी अपडेट आ रही है। टीम के स्टार ऑलराउंडर Dwane Bravo भी सूरत पहुंच चुके हैं। वो फिलहाल अभी क्वारंटीन है। ड्वेन ब्रावो आईपीएल 2022 में भी धमाल मचाने के लिए तैयार हैं। आपको क्या लगता है, क्या चेन्नई सुपर किंग्स आईपीएल 2022 का खिताब जीत पाएगी? आप अपनी राय नीचे कमेंट करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।